नमस्कार दोस्तों, आज हम लेकर आए हैं इस वीडियो में गणतंत्र दिवस यानी 26 जनवरी पर एक बहुत ही प्यारा देशभक्ति भाषण। आदरणीय अतिथिगण और शिक्षकगण और मेरे साथियों, ये तो आप सबको विदित है कि आज हम सभी भारत का 72वां गणतंत्र दिवस मनाने के लिए एकत्रित हुए हैं। गणतंत्र दिवस भारत का एक राष्ट्रीय पर्व है और इसे सभी धर्म के लोग समान भाव से मनाते हैं। इसका संबंध किसी जाति या धर्म से न होकर राष्ट्र से होता है, इसीलिए इसे राष्ट्र पर्व कहा जाता है। स्वतंत्रता दिवस, गणतंत्र दिवस और गांधी जयंती हमारे राष्ट्रीय पर्व हैं। ये राष्ट्रीय पर्व भारतीय जनमानस को एकता के सूत्र में पिरोते हैं। ये पर्व उन शहीदों, देशभक्तों का स्मरण कराते हैं जिन्होंने राष्ट्र की स्वतंत्रता, उसकी प्रतिष्ठा और गौरव को बनाए रखने के लिए अपने प्राणों की न्यौछावर कर दिया। 26 जनवरी 1950 को भारत का अपना संविधान लागू हुआ। इससे पहले भारत में अंग्रेजों के नियम कायदे चलते थे। भारत के संविधान को बनाने में बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का बड़ा स्थान है। गणतंत्र दिवस हम सभी भारतीयों के अंदर हर्ष और उल्लास, नवीन और चेतना का संचार करता है। देशवासियों को यह संकल्प लेने के लिए प्रेरित करता है कि वो अमर शहीदों के बलिदान को व्यर्थ नहीं जाने देंगे और अपने देश की रक्षा, गौरव और उत्थान के लिए सदा समर्पित रहेंगे। आओ करें प्रतिज्ञा, हम सब मिलकर इस पावन पर्व पर हम सब बापू के आदर्शों को अपनाएंगे, एक नया समाज हम बनाएंगे। भारत माँ के वीर सपूतों के बलिदानों को व्यर्थ न हम जाने देंगे। जाति, धर्म और भेदभाव से उठकर ऊपर समाज नया बनाएंगे। हमारे प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने कहा था कि हमने एक ही संविधान और संघ में हमारे पूर्ण, महान और विशाल देश के अधिकार को पाया है, जो देश में रह रहे सभी पुरुषों और महिलाओं के कल्याण की जिम्मेदारी लेता है।
यह बहुत शर्म की बात है कि आज़ादी के इतने वर्षों के बाद भी हम आज अपराध, भ्रष्टाचार और हिंसा जैसी समस्याओं से लड़ रहे हैं। लेकिन अब समय आ गया है कि हमें दोबारा एक साथ मिलकर अपने देश से इन बुराइयों को बाहर निकाल फेंकना है, जैसे कि स्वतंत्रता सेनानी नेताओं ने अंग्रेजों को हमारे देश से निकाला था। हमें अपने भारत देश को एक सफल, विकसित और स्वच्छ देश बनाना होगा। हमें अपने भारत की बेरोजगारी, गरीबी, अशिक्षा, असमानता और ग्लोबल वार्मिंग जैसी चीज़ों को अच्छी तरह से समझना होगा और इनका हल भी निकालना होगा। मैं एक बार फिर आपको अपने भाषण को सुनने के लिए धन्यवाद देती हूँ और आपके सामने मैंने अपनी बात रखने का मुझे मौका मिला, इसके लिए भी मैं आपके लिए धन्यवाद देती हूँ। और आज फिर हम एक साथ जोर से बोलेंगे, भारत माता की जय, भारत माता की जय, जय भारत, जय हिंदुस्तान, जय जवान, जय किसान। एक बार फिर आप सभी को मेरी तरफ से गणतंत्र दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं।